इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाद में इस दिए गए घंटी के आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको मिल सके हमारे नए नए वीडियो सबसे पहले। इतिहास की तीन सबसे खूबसूरत औरतें जिन्हें देखने के लिए तरसते थे लोग, कौन सी थी, आइए जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel Bindass Guruji में बहुत बहुत स्वागत है। इतिहास में कई ऐसी कहानियाँ और ऐसे लोग दफन हैं जिनके बारे में जानकर काफ़ी हैरानी होती है। आज हम इतिहास की तीन सबसे खूबसूरत औरतों के बारे में बताने वाले हैं जिन्हें देखने के लिए लोग तरसते थे और जिनके लिए बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ हुई। तो आप इस वीडियो को अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। नंबर एक, रानी पद्मिनी। चित्तौड़ की महारानी रानी पद्मिनी इतिहास की सबसे खूबसूरत रानियों में से एक मानी जाती है। वह इतनी खूबसूरत थी कि उन्हें देखने के लिए लोग तरसते थे। उस समय मुगल बादशाह अलाउद्दीन खिलजी भी उन्हें देखने के लिए और उन्हें हासिल करने के लिए आठ महीने तक चित्तौड़ की सीमा पर डेरा डाले हुआ था। पर खिलजी की इस मांग को रानी पद्मिनी ने कामयाब नहीं होने दिया और चित्तौड़ की सारी औरतों ने अपने आप को अग्नि के हवाले कर दिया और खिलजी देखता रह गया। नंबर दो, जोधा बाई। जोधा एक हिंदू राजा की बेटी थी और दिखने में इतनी खूबसूरत थी कि उसकी खूबसूरती की चर्चा पूरे भारत में थी। उस समय भारत पर मुगल सुल्तान अकबर का राज था। इतिहासकारों का कहना है कि अकबर ने जोधा को एक मेले में देखा था और उसकी खूबसूरती देखकर वह इतने मोहित हो गए कि जोधा बाई को हासिल करने के लिए अकबर ने आमेर पर हमला कर दिया। अपने राज्य को बचाने के लिए जोधा के पिता को जोधा बाई की शादी अकबर से करनी पड़ी। हालांकि बाद में अकबर ने हिंदू मुस्लिम भाईचारे को बहुत ज़्यादा बढ़ावा दिया और वह भारत के अच्छे राजाओं में से एक हुए। और दोस्तों नंबर तीन है शहजादी फिरोजा। शहजादी फिरोजा को इतिहास की सबसे खूबसूरत महिलाओं में से एक माना जाता है। आप जानकर हैरान रह जाओगे कि शहजादी फिरोजा अलाउद्दीन खिलजी की सगी बेटी थी, जिसे लाहौर के कान्हड़ देव से प्रेम हो गया था। पर जब खिलजी को यह बात पता चली कि उसकी राजकुमारी को एक हिंदू राजकुमार से प्रेम है तो खिलजी ने कान्हड़ देव का वध करवा दिया। इतिहासकारों का कहना है कि शहजादी फिरोजा ने बाद में प्रेम विलास में आत्महत्या कर ली थी। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप, फेसबुक आदि पर अपने दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ शेयर करें और हमारे इस यूट्यूब चैनल Bindass Guruji को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के बटन पर ज़रूर क्लिक करें।